ये पर्टिकुलर वीडियो एक कंप्लीट गाइड है उन स्टूडेंट्स के लिए जो सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब की मदद से CUET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं। बट सबसे बड़ा क्वेश्चन कि क्या सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पर रिलाई करके CUET एग्जामिनेशन क्रैक किया जा सकता है? तो गाइस आप सभी के सामने जो ब्रो बैठे हैं ना, हमने भी CUET का एग्जामिनेशन सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पर रिलाई करके ही क्रैक किया है। बट थैंकफुली मुझे यूट्यूब के ऊपर बेस्ट टीचर्स मिल गए थे, मुझे डिस्ट्रैक्शन फेस नहीं करनी पड़ी, साथ ही साथ मुझे सही कीवर्ड्स पता थे जिसकी मदद से मैं बिल्कुल सही लेक्चर्स तक पहुंच पाता था, साथ ही साथ मुझे यूट्यूब का सही तरीके से इस्तेमाल करना आता था। एंड गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बेस्ट टीचर्स के बारे में भी बताऊंगा। आप सभी को यह भी देखने को मिलता होगा कि हम यूट्यूब से प्रिपरेशन तो कर रहे हैं, बट यही हमारा सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन का भी सोर्स अल्टीमेटली बन जाता है। इससे कैसे डील किया जाए ये मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ भैया ऐसे कौन से कीवर्ड का इस्तेमाल किया जाए जिससे मैं क्वांटिटी भरे लेक्चर नहीं बट क्वालिटी भरे लेक्चर तक पहुंच सकूं, ये मैं आप सभी को बताऊंगा। एंड साथ ही साथ यूट्यूब का सही इस्तेमाल कैसे किया जाए ये भी आपको बताऊंगा। एंड आगे बढ़ने से पहले गाइस एक रिक्वेस्ट मेरी आप सभी से रहेगी, प्लीज हमारे इस प्यार से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कंप्लीट गाइड आप सभी के लिए है यूट्यूब से CUET की तैयारी करने के लिए। प्लीज इस तरीके की वीडियोस कहीं आपको और नहीं मिलेगी। Don't forget to subscribe this channel. Now सबसे पहली चीज मैं आप सभी को बोलना चाहूंगा, स्टार्ट सेविंग योर टाइम। अब आपके पास टाइम बर्बाद करने के लिए भी टाइम नहीं बचा है। Now is the time to start saving your time and invest your time on right lectures. Now सबसे पहली चीज मेरी आप सभी को रहेगी कि यार पार्ट्स में वीडियोस मत देखिए। जैसे कई सारे एडुकेटर्स हैं जो चैप्टर्स पढ़ाने के लिए ना पार्ट्स में वीडियोस बनाते हैं, part one, part two, part three, part four, and हर एक एक जो पार्ट होते हैं ये मिनिमम 45 टू एक घंटे का लेक्चर होता है। सो ये चीज मैं आप सभी को रिकमेंड नहीं करूंगा। अब आप सभी को मूव करना पड़ेगा क्वालिटी वन शॉट लेक्चर्स पर। Now second advice and that is कि अब अपने सब्सक्रिप्शंस को ना मिनिमलाइज करिए। देखिए ये पर्टिकुलर चीज मैंने खुद अपनाई थी अपने डिस्ट्रैक्शंस को कम करने के लिए। आप सभी अभी के अभी अपना यूट्यूब उठाइए, सब्सक्रिप्शंस टैब पर क्लिक कीजिए, वहां पर आपको दिखेगा आपने अनेकों कई सारे एंटरटेनिंग यूट्यूबर्स को सब्सक्राइब किया है और कई सारे CUET यूट्यूबर्स को भी सब्सक्राइब किया है, जिसकी मदद से जैसे ही आप यूट्यूब का लेक्चर देखते हैं, ओपन करते हैं, अचानक से कोई बिग अपडेट आ गई, लेटेस्ट अपडेट आ गई, आप लोग वो उस पर क्लिक करके देखने लगते हैं। अचानक से किसी यूट्यूबर ने कोई एंटरटेनिंग वीडियो डाल दी, आप वो देखने लगते हैं, जिससे प्रिपरेशन की बजाय आप डिस्ट्रैक्शन की तरफ मूव कर जाते हैं। इसीलिए फॉर द टाइम बीइंग मैं आप सभी को बोलूंगा कि 30 दिन के लिए ना कम से कम सब्सक्रिप्शंस रखिए। किसको सब्सक्राइब करिए, किसी भी CUET के ना दो अच्छे मेंटर को सब्सक्राइब कर लो। जैसे अगर आपको लगता है कि मैं आपको अच्छे से गाइड कर पाता हूं, आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई और अच्छे से गाइड कर पा रहा है उससे सब्सक्राइब कर लीजिए। और किसी दो ही एडुकेशन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जैसे अगर आपको लगता है कि मुझे एक पर्टिकुलर चैनल पर अच्छे लेक्चर मिलते हैं, मैं उसे सब्सक्राइब करूंगा।
दूसरे पर्टिकुलर चैनल पर मुझे फिजिक्स के अच्छे लेक्चर मिलते हैं, मैं उसे सब्सक्राइब करूंगा। तो मिनिमल से मिनिमल चैनल्स को आपको सब्सक्राइब करना है to minimalise your distraction. And आगे बढ़ने से पहले गाइस एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आप सभी की हैवी डिमांड पर हमने अपनी खुद की Test Series जिसका नाम है ARJUNA 2.0, जो बिल्कुल लेटेस्ट एनडीए सिलेबस पर बेस्ड है, जिसके अंदर आपको डिलीटेड टॉपिक्स के भी Mock Test मिलते हैं, ये पर्टिकुलर Test Series जिसमें आप सभी को दो सौ रुपए का डिस्काउंट मिल रहा था, ये वापस से हमने अगले तीन दिन के लिए एक्सटेंड किया है, जिसकी मदद से इतनी बड़ी Test Series आप सभी को जहां पहले सेवन नाइन नाइन की मिल रही थी, अगले थ्री डेज के लिए आपको फाइव नाइन नाइन पे मिल जाएगी ये कूपन कोड इस्तेमाल करके। बट एक रिक्वेस्ट मैं आप सभी से करना चाहूंगा, जल्द से जल्द enroll कर लीजिए, डोंट वेस्ट योर टाइम। अगर आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करते हैं तो ये पर्टिकुलर Test Series आपके मनी के लिए वर्थ इट रहेगी। Now guys another important hack जो सिर्फ मैं ही नहीं बट ये चीज देख के मैं थोड़ा शॉक हुआ कि यार जो मेरे जूनियर्स हैं, जो मेरे बैचमेट्स हैं, ये सभी स्टूडेंट्स भी ये चीज क्या करते थे कि यार ज्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं ना लाइव लेक्चर्स देखने के बजाय रिकॉर्डेड लेक्चर देखा करते थे। देखो गाइस आप सभी को भी मैं ये रिकमेंड करूंगा, कहीं पर भी अगर लाइव लेक्चर चल रहे हैं ना मत देखा करो, बिकॉज होता क्या है लाइव चलते चलते टीचर्स जो हैं आप सभी स्टूडेंट्स के कॉमेंट्स पढ़ते हैं और कई बार होते हैं कि जो नॉन सीरियस स्टूडेंट्स हैं वो टीचर्स को कुछ अजीब अजीब चीजें करने को फो-, फोर्स करते हैं कि भाई गाना सुना दो, थोड़ा हंसी मजाक कर दो। सो ये चीजें ना जो सीरियस स्टूडेंट्स हैं उनको थोड़ा सा डिस्टर्ब करती है। सो आप सभी को मैं ये बोलूंगा कि लाइव सेशंस के बजाय रिकॉर्डेड सेशन देखा करो, जिससे जो बीच में हंसी मजाक होती है ना आप उसको स्किप करके वो पांच मिनट अपने सेव करके इंपॉर्टेंट चीज पढ़ सकते हो। बिलीव मी, ये अगले तीस दिन अच्छे से इस्तेमाल कर लो, अच्छे से पढ़ लो, उसके बाद अपने जो कॉलेज के तीन साल हैं, चार साल हैं, आराम से हंसी मजाक करना कोई दिक्कत की बात नहीं है। वरना अगर अभी आप सभी ने हंसी मजाक कर लिया ना तो आगे आप सभी को रिग्रेट करना पड़ेगा। ना अब मैं आप सभी को बताता हूं कि कौन से कीवर्ड का आप सभी को इस्तेमाल करना चाहिए सही लेक्चर्स तक पहुंचने के लिए। ना एक चीज मैं आप सभी को बोलूंगा, जब भी आप सभी वन शॉट लेक्चर या यूट्यूब लेक्चर फाइंड आउट करते हैं ना तो उसमें CUET का इस्तेमाल मत किया कीजिए। जैसे अगर मुझे इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर पढ़ना है तो मैं ये नहीं लिखूंगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक CUET 2024 वन शॉट, बिकॉज अभी क्या है यार CUET एक नया एग्जामिनेशन है एंड आप सभी को ना ज्यादा टीचर CUET के नहीं देखने को मिलेंगे और बहुत ही नए नए टीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। जो असल में टॉप टीचर्स हैं वो अपने अपने एग्जाम के अंदर सीबीएसई के अंदर बिजी हैं, वो भी कुछ समय के अंदर बिलीव में ये बहुत बड़ा एग्जाम आगे चल के बनने वाला है और वो भी आगे चल के CUET में जरूर आने वाले हैं। बट अभी के लिए फॉर द टाइम बीइंग आप सभी को ये पर्टिकुलर कीवर्ड इस्तेमाल करना चाहिए जो मैं भी इस्तेमाल किया करता था। जैसे अगर आपको कोल्ड वॉर चैप्टर पढ़ना है तो आगे लिख दीजिए कोल्ड वॉर एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन, आपको दिगराज सर की ना बहुत क्वालिटी लेक्चर मिल जाएगा। इसके बाद आप सभी टाइप कर सकते हैं मनी एंड बैंकिंग, इकोनॉमिक्स का है, Money and banking NCERT one shot. Believe me, NCERT आपको लाइन बाय लाइन बहुत अच्छी तरीके से वहां पर टीचर एक्सप्लेन करते हुए मिल जाएंगे, जो आपकी एनसीईआरटी रीडिंग को इंप्रोवाइज कर सकता है। सो CUET लिखने की बजाय आप एनसीईआरटी टाइप करेंगे ना, बहुत बढ़िया बढ़िया लेक्चर आपको मिल जाएंगे। नाउ जिस चीज का आप सभी को बड़े बेसब्री से इंतजार था कि भैया बेस्ट टीचर्स के बारे में बता दो, तो मैं आप सभी को स्ट्रीम वाइज बेस्ट टीचर के बारे में बताता हूं। नाउ सबसे पहले अगर मैं कॉमर्स की बात करूं ना, तो एक टीचर हुआ करते थे जिनका नाम था गौरव जैन। उनका एक चैनल था इकोनॉमिक्स ऑन your tips. तो आप उस चैनल पर अगर जाएंगे ना तो वहां पर आपको पुराने लेक्चर्स देखने हैं, रिसेंट वाले तो अच्छे नहीं हैं, लेकिन पुराने लेक्चर्स आप सिर्फ गौरव जैन सर के देखिएगा, इतने बढ़िया लेक्चर है, मैं आपको क्या बताऊं। मैंने जैसे ही संदीप गर्ग किताब उठाई और मैं उनका वन शॉट लेक्चर देख रहा हूं, मुझे समझ आ रहा है कि यार ये तो वहां पे लाइन वो टीचर पढ़ा रहे हैं और संदीप गर्ग में मेंशन है। टीचर ने अगला कॉन्सेप्ट पढ़ा है यार संदीप गर्ग में मेंशन है, एनसीईआरटी में मेंशन है। सो एक वन शॉट देख के मेरी तो एनसीईआरटी भी कवर हो रही थी। तो ऐसे टीचर आपको फाइंड आउट करने चाहिए एंड गौरव जैन एक ऐसे टीचर हैं। इसके बाद आप रजत अरोड़ा सर को भी देख सकते हैं। अगर अभी आपको नए लेक्चर नहीं मिल रहे CUET के तो आप पुराने लेक्चर देख लीजिए। टाइम वेस्ट मत करिए, इस चीज का इंतजार मत करिए कि कब मेरे जो हीरो टीचर हैं वो नए नए लेक्चर्स लाएंगे। इससे बेटर ये है उनके पुराने लेक्चर देख के कंसेप्ट क्लियर करो और एनसीईआरटी पढ़ के प्रैक्टिस पर फोकस करो। इसके बाद अगर मैं साइंस स्टूडेंट्स के लिए बोलूं तो मैथमेटिक्स के लिए ये चैनल बेटर है, केमिस्ट्री के लिए ये चैनल बेटर है, और ओवरऑल के लिए अगर मैं बोलूं ना तो एनसीईआरटी वाला ने क्लास ट्वेल्थ प्लस CUET 2023 के लिए बहुत बढ़िया और क्वालिटी लेक्चर्स बनाए थे। तो आप एनसीईआरटी वाला जा, पर जाके उनकी प्लेलिस्ट देख सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर वहां पे एक टीचर ने बनाए हैं और वो सच में एक बहुत फेमस टीचर भी हैं। इसके बाद बायोलॉजी के लिए आप लोग गरिमा गोयल जी को भी देख सकते हैं और केमिस्ट्री के लिए सीबीएसई के लिए स्पेशली भरत पंचाल सर को आप देख सकते हैं। सो इनको रेफर कीजिए, ये CUET के लिए भी पढ़ाते हैं, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद अगर मैं ह्यूमैनिटीज की बात करूं तो कल की वीडियो में भी मैंने बोला था, आज भी मैं बोलता हूं कि ह्यूमैनिटीज एक ऐसी स्ट्रीम है जो यूट्यूब पर बहुत हाई लेवल तक निग्लेक्टेड है एंड जिसके अंदर बहुत हाई पोटेंशियल भी है। नाउ कौन से अच्छे टीचर हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बोलूंगा यूट्यूब पर आने की जरूरत ही नहीं है। एनसीईआरटी किताबें ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ऐसा तो कोई बड़ा कॉन्सेप्ट है नहीं ह्यूमैनिटीज के अंदर जिसके लिए आपको यूट्यूब पर आना पड़े। बट स्टिल अगर आपको आना पड़ रहा है तो मैं आपको बोलूंगा मैग्नेट ब्रेन्स नाम करके एक चैनल है जिसको आप जरूर जानते होंगे, वहां पर आपको दिगराज सर के एनसीईआरटी बेस्ड लेक्चर मिल जाएंगे। उसमें एनसीईआरटी अच्छे से एक्सप्लेन्ड है जो आपको बहुत हाई लेवल तक एक्सप्लेन कर सकती है। इसके बाद ज्योग्राफी के लिए हम किसको रेफर करें, एक इंग्लिश स्पीकिंग टीचर है जिनका नाम है अमित सेन गुप्ता। इन्होंने एनिमेशन की मदद से बहुत बेहतरीन लेवल तक आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर किया है। तो ज्योग्राफी के लिए कई बच्चों को परेशानी रहती है, आप अमित सेन गुप्ता सर को रेफर कर सकते हैं। सो I hope guys आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको और भी कोई सवाल है आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, I will definitely help you out. Definitely possible है CUET को यूट्यूब से क्रैक करना, आप भी करेंगे जैसे मैंने क्रैक किया था। Now guys आप सभी को एक और इंफॉर्मेशन, ARJUNA 2.0 के अंदर enroll करने के लिए आखिरी थ्री डेज बचे हैं, जल्द से जल्द enroll कर लीजिए, please don't waste your time.